यू को पी क्या कहेगा? और आप कह देंगे यू को पी क्या कहेगा? तो यू को पी क्या कहेगा? यू को पी क्या कहेगा? तो कहेगा, आगे बात समझ में, पत्नी जी कहेगा, पत्नी जी कहेगा। Hello everyone, this is Pranjal and you are watching Pathshala Rishikesh. तो आज देख रहे हैं हम CSAT Prelims की डे है 14। तो आप लोगों की जो क्वेरीज आई उसमें कोडेड ब्लड रिलेशन की बात आई कि कोडेड ब्लड रिलेशन करवाइए। तो चलिए शुरू करते हैं कोडेड ब्लड रिलेशन। आज है 14 डे और 14 डेज तक जितनी भी Classes हमने की हैं, अगर आप इन्हें एक बार, दो बार, तीन बार देखेंगे और 2x में करके देखिए, अगर आपने एक बार देख ली है Classes, ठीक है, तो आपके अंदर वो सोच, वो चीज जो है ना, वो रहेगी एग्जाम तक कि किस तरह से क्या चीजें करनी है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं कोडेड ब्लड रिलेशन। रक्त संबंध का ही एक पार्ट है, मतलब रक्त संबंधी है, बस कोड कर दिया जाता है और इस कोड को समझ लेते हैं कि किस तरह से करना है आपने। तो देखिए, तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। <clears throat> सांकेतिक रक्त संबंधी प्रश्न, तो आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए होते हैं इस तरह से, 1 2 3 4 5 और 6, ये 6 इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि प्लस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई का, डिवाइड का, स्टार का, हैश का, ये बताने की कोशिश की गई है। अब इसमें जो समझने वाली बात है ना, वो ये है कि कोडेड ब्लड रिलेशनशिप तो है, मगर इसमें लिखा हुआ forward type coding, forward type coding, इसे समझते हैं क्या है। जैसे इन्होंने कहा कि P प्लस Q का अर्थ है P Q का पिता है, समझ रहे हो बात। तो आप कहेंगे कि प्लस का मतलब, आपने केवल ये देखना है, प्लस का मतलब है पिता, प्लस का मतलब है पिता। कौन पिता है तो आपने पता लग गया कि पहले वाला पिता है, यही कह रहा है इस लाइन में। इस लाइन को सही से पढ़ना है और आपने ये कहना है कि पी क्यू का पिता है, है ना, क्यू का पिता है, मतलब रिलेशन तो पता है, मगर किसके बारे में पता है, पहले वाले के बारे में पता है। पी और क्यू दो लोग हैं, पी प्लस क्यू लिखा हुआ है तो पी पिता होगा क्यू का, ये इसमें कह रहा है। ऐसे ही हर क्वेश्चन में आपको वो देगा इंफॉर्मेशन कि किसका क्या मतलब है, उसे आपने ऑब्जर्व करना है। इसी तरह से माइनस का मतलब कह रहे हैं कि आ, माता है, माइनस का मतलब माता है, तो बस माता पे फोकस करना है, किसकी माता है, पहले वाले की माता है। डिवाइड का मतलब है, डिवाइड का मतलब है कि क्या है, बहन है, तो बस आपने बहन पे फोकस करना है। इतनी बात समझ में आ रही है। जैसे ही आपको डिवाइड का सिंबल दिखे, इसका मतलब बहन है। कौन बहन है, पहले वाली। पी और क्यू दो लोग कहेंगे तो जो पहले कहेगा पी, पी कहेगा तो पी बहन है, किसकी बहन है, क्यू की बहन है। ऐसे आपने इसे देखना है। ये वाली बात समझ में आ रही होगी। स्टार का मतलब है कि पुत्र है, तो पुत्र पे फोकस करना है, स्टार का मतलब पुत्र है, बस इतना आपने ध्यान में रखना है। इसी तरह से हैश का मतलब है पुत्री है, बस ये आपने चेक करना है। अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन को समझते हैं, क्वेश्चन कर करके समझेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे ताकि आपका कोई भी डाउट ना रह जाए और ब्लड रिलेशन किसी भी तरह का आएगा आप कर लेंगे। तो देखिए क्या है सवाल, ए का बी से संबंध बताओ, बताओ दिए व्यंजन में। एक ये व्यंजन दिया हुआ होगा, इस तरह से एक लाइन दी हुई होगी, इसमें ये वाली जो सिंबल्स है ना वो यूज हो रहे होंगे। तो आपने देखा प्लस, तो प्लस आपने यहां पे देखा, प्लस का मतलब है पिता। कौन पिता होगा? तो हमने कहा पहले वाला ए प्लस बी है ना, तो ए पिता होगा। तो आपने इस तरह से लिखना है, ए पिताजी हैं। किसके पिताजी हैं? तो आपने कहा बी के पिताजी। आगे बात समझ में। फिर आपने क्या देखा, मल्टीप्लाई है, बी मल्टीप्लाई सी, तो मल्टीप्लाई ढूंढो। मल्टीप्लाई का मतलब होता है, कहां गया, अच्छा इंग्लिश ही में लिखा हुआ, तो ये ब्रदर लिखा हुआ है मल्टीप्लाई का मतलब, तो ये ब्रदर होता है। कौन ब्रदर होता है? पहले वाला ब्रदर होता है। किसका ब्रदर होगा? सी का ब्रदर होगा। तो यहां पे ब्रो लिख दो, बी ब्रदर है, सी के बारे में हमें नहीं पता इतने से अभी तक। फिर सी डिवाइड कह रहा है, तो डिवाइड का मतलब आपने देखा सिस्टर है, डिवाइड का मतलब आपने देखा सिस्टर है, तो सी सिस्टर है किसकी? तो आप कहेंगे डी की सिस्टर है। आ रही है बात समझ में? आगे अगर आप देखेंगे स्टार आ गया, डी स्टार ई, तो स्टार पे गए का मतलब है पुत्र है। कौन पुत्र है? तो डी पुत्र होगा, पहले वाला पुत्र होगा। डी स्टार ई में पहले कौन है? डी है, तो डी पुत्र होगा। किसका पुत्र होगा? ई का पुत्र होगा, तो ई ऊपर आ जाएगा। ई के बारे में मालूम नहीं चल रहा है मां है या बापू है, मगर आपको एक चीज दिख रही है कि ए के बच्चे हैं बी सी डी, ए के बच्चे चल रहे हैं बी सी डी है ना, और डी के एक पेरेंट की बात कर रहा है ई है, मतलब ई जो होगी वो मां हो जाएगी। इट मीन्स कि ए और ई के बीच में हमें रिलेशन मिल गया यहां से। ऐसे आपने देखना है, जहां जहां पे जो जो रिलेशन मिलेगा उसे देखते जाना है। फिर एफ के बारे में, एफ के बारे में क्या कह रहा है, ई और एफ, ई हैश एफ, तो एफ स्टार, सॉरी हैश को देखना है, हैश को देखोगे तो इसका मतलब है पुत्री, तो ई पुत्री है, किसकी पुत्री है? एफ की पुत्री है। आगे बात समझ में। तो अब आपसे सवाल ये पूछ रहा है ए का बी से संबंध बताओ, और मैं आपको हमेशा ये कहता हूं जब भी इस तरह का सवाल आए ना तो आपने इसे पढ़ना है कि कोई कंफ्यूजन ना रहे कि ए को एफ क्या कहेगा, क्या कहेगा ए को, मतलब ए को ये वाले जो ए भाई साहब है इन्हें एफ भाई साहब क्या कहेंगे, तो आप कहेंगे कि एफ की बेटी ई है और ई के पति ए है, तो पत, बेटी के पति को क्या कह देते हैं, तो ऑप्शन में जाएंगे आपको दिखेगा सन इन लॉ। क्या दिख रहा है? सन इन लॉ।
दामाद, हिंदी में कह देंगे दामाद कह देंगे, दामाद कह देंगे। इस तरह से आपने इस क्वेश्चन को पढ़ना है और ये बहुत ज्यादा आसान होते हैं, आपके पेपर में पक्का पक्का आएंगे इस तरह के क्वेश्चन, क्योंकि ये यूकेपीएससी है। इससे पहले हमने यूकेपीएससी लोअर PCS का भी पेपर देखा था, उसमें भी कोडिंग कोडेड ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस थे, तो हम इस तरह की एक सीरीज ही लेके आ गए और बच्चों की मांग भी उठ रही थी, बहुत बच्चे कह रहे थे करवा दो करवा दो। तो चलो फिर देखिए अगला क्वेश्चन फिर से वही है, बगैर आपने ये पढ़ लेना है P प्लस Q का मतलब है P is father of Q, मतलब पहले वाला पिताजी है, तो प्लस का मतलब पिताजी है, ये ध्यान रखना। फिर आ गए यहाँ पे, अब सीधे क्वेश्चन पढ़ते हैं, फिर से पूछा है ए का एफ से संबंध बताओ, आपने बोला ओके कोई प्रॉब्लम नहीं है बता देंगे। क्या संबंध बताना है, देखिए A star B, A star B, star अगर आप देखोगे तो ए स्टार बी का मतलब हो गया पुत्र है। कौन पुत्र है? ए पुत्र है। किसका पुत्र है? बी का। तो इस तरह से बनाइए, ए पुत्र है, किसका पुत्र है? तो आपने कहा बी का पुत्र है। फिर बी डिवाइड सी, तो डिवाइड का मतलब है सिस्टर है, बी सिस्टर है, किसकी सिस्टर है? तो आपने कहा सी की सिस्टर है। फिर हैश का मतलब क्या आ गया? तो हैश का मतलब है पुत्री है। कौन पुत्री है? सी पुत्री होगी। किसकी पुत्री होगी? तो आप कहेंगे डी की पुत्री होगी। समझ रहे हो? ये जो है ना फॉरवर्ड टाइप कोडिंग है, तो ये लाइन पढ़ के आपको मालूम चलेगा कि फॉरवर्ड है या बैकवर्ड है। इसमें ये लिखा हुआ है कि पी क्यू का पिता है। कौन पिता है अगर आपसे पूछूं तो आप कहेंगे पी पिता है, पहले वाला पिता है। समझ में आ रही है बात? इस तरह से आपने इसे समझ लाना जाना है कि ये फॉरवर्ड है या बैकवर्ड है। ठीक है, अगला डी तक हो गया, डी के बाद ई पे है, प्लस है। प्लस का मतलब क्या होता है? देखो प्लस का मतलब होता है डी पिता है, किसका पिता है? ई का पिता है। तो ई यहां बनाइए और डी पे लिख दीजिए पिता, मतलब डी इतने सारे लोगों का पिता है, तो आपने बोला कोई प्रॉब्लम नहीं, हो सकता है पिता। फिर देखिए क्या है, स्टार। स्टार का मतलब क्या होता है? तो स्टार का मतलब आप देखेंगे पुत्र होता है। इट मींस ई पुत्र है, किसका पुत्र है? तो आप कहेंगे एफ का पुत्र है। कौन है? ई है। आ रही है बात समझ में? तो आप कहेंगे डी और एफ के बीच में एक संबंध दिख रहा है आपको, और इस संबंध का नाम है हस्बैंड और वाइफ। डी हस्बैंड है और एफ वाइफ है, मगर ये नहीं पूछ रहा वो आपसे सवाल से, सवाल में खुश मत हो जाना। आपसे वो जो पूछ रहा है, पूछ रहा है कि ए का एफ से संबंध बताओ। तो मैंने आपसे कहा है कि आपने क्या पढ़ना है, तो आप कहेंगे ए को एफ क्या कहेगा, क्या कहेगा? तो आप कहेंगे कि ए को, ए है ये, एफ क्या कहेगा? तो देखो एफ, एफ के जो बेटी है बी, उसका बेटा है, तो बेटी के बेटे को क्या कहते हो?
नाती, नाती कहते हो, हिंदी में कह देते हैं नाती, तो नाती यहां कहीं दिख नहीं रहा है, तो बेटी का है तो मैटरनल कहेंगे, और बेटा है तो इसलिए ग्रैंड सन कहेंगे, maternal grandson. Hindi English शब्द सब बराबर कर देगा UKPSC, इसलिए इस तरह से देख लेना सही से। आगे बात समझ में, चलें आगे अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। अगला क्वेश्चन देखो जी, फॉरवर्ड ही टाइप है, कोई दिक्कत नहीं है, मगर आपने क्रॉस चेक करना है। कैसे करोगे? जैसे ही आपने प्लस देखा तो आपने देखना है पी क्यू का पिता है, कौन है पिता? पी, मतलब पहले वाले का रिलेशन बता रहा है। अब आ जाओ यहाँ पे, पूछ रहा है ए का एफ से संबंध बताओ। ए और बी के बारे में बात कर रहे हैं, ए और बी के बारे में बात कर रहे हैं, तो आपने देखा, सॉरी, हैश का मतलब क्या है? पुत्री है, मतलब ए पुत्री है, किसकी पुत्री है? तो आप कहेंगे क्यू की पुत्री है। आ रही है बात समझ में? फिर प्लस कह रहा है, प्लस का मतलब है पिता है, कौन पिता है? पहले वाला पिता है का मतलब है क्यू पिता है, किसका पिता है? तो आप कहेंगे सी का पिता है। आगे बात समझ में। आगे देखिए, स्टार का मतलब है पुत्र है, इसका मतलब सी जो है वो पुत्र है, किसका पुत्र है? तो आप कहेंगे डी का पुत्र है। फिर कह रहा है कि माइनस, माइनस का मतलब है माता है, माइनस का मतलब माता है, मतलब डी जो है वो माता है, किसकी माता है? तो आप कहेंगे ई की माता है। फिर ई डिवाइड एफ, डिवाइड का मतलब है सिस्टर है, कौन सिस्टर है? ई सिस्टर है, किसकी सिस्टर है? तो आप कहेंगे एफ की सिस्टर है। आगे बात समझ में। आपसे पूछा है ए का एफ से, मतलब ए को एफ क्या कहेगा, ऐसे पढ़ना है, तो आप कहेंगे ए को एफ भाई कहे, सॉरी बहन कहेगा, कहेगा, हाँ बहन कहेगा या कहेगी जो भी है। तो सिस्टर अगर ऑप्शन में है तो ये आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन बहुत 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 ज्यादा आसान होते हैं। चलिए मेरे करने से पहले आप आंसर कर दीजिए तो मजा आएगा। करिए, मैं भी कर रहा हूं, आप भी करिए। ए और एफ के बीच में ही रिलेशन बताना है, और ए स्टार बी लिखा हुआ है, तो स्टार का मतलब होता है पुत्र है, मतलब ए पुत्र है, किसका पुत्र है? तो आप कहेंगे बी का पुत्र है। फिर बी हैश का मतलब पुत्री है, कौन पुत्री है? बी पुत्री है, किसकी पुत्री है? तो आप कहेंगे सी की पुत्री है। फिर माइनस का मतलब अगर आप देखेंगे तो माता है, कौन माता है? सी माता है, किसकी माता है? तो आप कहेंगे डी की माता है। फिर डी प्लस ई, प्लस का मतलब होता है फादर है, कौन फादर है? डी फादर है, मतलब बापू है, फादर है, किसका फादर है? तो आप कहेंगे ई का फादर है। फिर ई डिवाइड एफ, डिवाइड का मतलब है बहन है, कौन बहन है? ई बहन है, किसकी बहन है? तो आप कहेंगे एफ की बहन है। आ रही है बात समझ में, क्लियर हो रहा है?
क्लियर हो रहा है? ठीक है, अब आपने क्या देखा, ये दोनों हस्बैंड वाइफ नहीं है, ये दोनों भाई बहन है। बी और डी के बीच में जो रिलेशन आ रहा है वो भाई बहन का है, क्योंकि सी माता थी किसकी, डी की माता थी। ये याद रखना मेरी बात को। आगे आपसे पूछ रहा है कि ए का एफ से संबंध बताओ। ए का कहां गया ए, ए ये है और एफ ये है, मतलब ए को एफ क्या कहेगा। अब एक चीज बताओ, ये आपकी दादी है, उनके एक पुत्री है, दादी की बेटी और दादी का बेटा, मतलब आपके पिताजी। तो आपके पिताजी की बहन की बेटे को आप क्या कहते हो? तो आप कहते हो कजन कह दूंगा। क्या कह दोगे? कजन कह दोगे। कजन, ममेरे, फुफेरे, चचेरे, तावेरे, कोई भी मौसेरे, सब के सब जो भाई होते हैं उन्हें कह देते हैं कजन। भाई और बहन केवल अपने खून वाले होते हैं, जो आपके मां और बापू के बेटे होंगे उन्हें ही आप केवल भाई और बहन कहोगे। आगे बात समझ में? चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। और अगला सवाल ये रहा आपके पास इस तरह से। देखो जी क्या है, प्लस कह रहा है, फिर से देखा आपने फॉरवर्डेड है, ये लिखा हुआ नहीं होगा, ये याद रखना, ये नहीं लिखा होगा, ये तो मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, इसमें आपने पढ़ना होगा। क्या लिख रहा है, P plus Q, P is father of Q, मतलब P है कौन, फादर, पहले वाला है फादर, किसका, Q का। ऐसे फॉरवर्डेड है, फॉरवर्डेड मतलब पहले वाला जो है उसका रिलेशन बता रहे हैं, तो इसे कहते हैं फॉरवर्डेड कोडेड रिलेशंस। इसको देखो जी, A प्लस बी का मतलब क्या हो गया, तो A फादर है, किसका फादर है, तो आप कहेंगे B का फादर है। फिर B डिवाइड C, तो डिवाइड का मतलब सिस्टर, B सिस्टर है किसकी, C की। मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब अगर आप देखेंगे तो मल्टीप्लाई तो है ही नहीं, मल्टीप्लाई है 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 ब्रदर है, मल्टीप्लाई का मतलब ब्रदर, मतलब सी ब्रदर है किसका, डी का। फिर आपने देखा डिवाइड, डिवाइड का मतलब हो गया सिस्टर, डी सिस्टर आ गई किसकी, तो आप बोलेंगे ई की। फिर आ गया हैश, हैश का मतलब है डॉटर है, कौन डॉटर है, ई डॉटर है, किसकी डॉटर है, तो आप कहेंगे एफ की डॉटर है। इट मींस ए और एफ के बीच में संबंध बोल रहा है। तो मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, आप कहोगे, क्या कहोगे, ए फादर है, एफ मदर है इन बच्चों की, तो ये दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, तो बोलेंगे हस्बैंड वाइफ का। मगर आपसे वो ये नहीं पूछ रहा, आपसे वो पूछ रहा है ए को एफ क्या कहेगी, समझ रहे हो, आ गई बात समझ में, तो आप कहेंगे हस्बैंड कहेगी। इस तरह से पढ़ोगे तो कभी गड़बड़ नहीं होगा कि पति करो या पत्नी करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर आप सही से पढ़ रहे हो तो। अदरवाइज कभी आप पति कर दोगे और कभी आप पत्नी कर दोगे आंसर। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं और अगला सवाल ये रहा।
फॉरवर्डेड टाइप ही है, क्वेश्चन वही है। बहुत सारे क्वेश्चन लेके आया हूं ताकि प्रैक्टिस हो जाए, कोई बच्चा ये ना कहे कि नहीं मेरे से नहीं हो पा रहे हैं ये क्वेश्चन, अरे सर एक ही क्वेश्चन करवाया, दो ही क्वेश्चन करवाया। तो देखिए क्या है, हैश का मतलब क्या हो गया देखो, तो इसका मतलब है पी इज डॉटर। और मैं आपको बता दूं कि आगे जाके हम बैकवर्ड टाइप कोडिंग डिकोडिंग भी, कोडिंग ब्लड रिलेशन भी करेंगे। ये तो फॉरवर्ड टाइप है जिसमें पहले वाले की बात कर रहे हैं, बैकवर्ड वाला भी करना जरूरी है, उसके भी प्रैक्टिस सेट करने जरूरी है, उसके भी क्वेश्चन लगाने जरूरी है, ताकि आपके दिमाग में वो चीजें आ जाएं सही से। देखो हैश का मतलब क्या है, पुत्री है, मतलब ए पुत्री है, किसकी पुत्री है, तो आप कहेंगे बी की पुत्री है। माइनस का मतलब देखो क्या है, माता है, कौन माता है, पहले वाली माता है, किसकी माता है, तो आप कहेंगे डी की माता है, ओ सॉरी सी की माता है। फिर सन है, इट मीन्स सी सन है, किसका सन है, तो आप कहेंगे डी का सन है, मतलब ये पिताजी हो गए, है ना। फिर प्लस का मतलब क्या है, ई, प्लस का मतलब है पी इज फादर, मतलब डी फादर है, किसका फादर है, ई का भी फादर है, तो यहां पे ई लिख लो। फिर डिवाइड का मतलब है बहन है, कौन बहन है, ई बहन है, किसकी बहन है, तो आप कहेंगे एफ की बहन है। रिलेशन किसका पूछ रहा है, एफ को, इस बार कह दिया एफ को ए क्या कहेगी, तो एफ को ए क्या कहेगी, तो देखो ब्रदर और सिस्टर में से कुछ भी कह सकती है, क्योंकि एफ का जेंडर हमें नहीं मालूम, का लिंग हमें नहीं मालूम कि वो भाई है या बहन है, तो आप कह देंगे सी आंसर हो जाएगा। और मैं आपको एक बात बता दूं कि PCS के एग्जाम्स होते हैं उसमें वो इस तरह के क्वेश्चंस जरूर डालते हैं ताकि थोड़ा सा कंफ्यूजन बच्चों को रहे कि भाई कर दूं बहन कर दूं, ये तो बहन है वो भाई है या नहीं है, बहन ही लग रही है, तो आप फंसोगे इस तरह के क्वेश्चंस में। तो ये आपने करना है, ठीक है। क्लास ओवर हो जाएगी उसके बाद भी आपने करना है, ठीक है। अगला देखिए जी, ए स्टार बी, स्टार का मतलब हमने पढ़ा है कि पुत्र है, कौन पुत्र है, ए पुत्र है, किसका पुत्र है, तो आप कहेंगे बी का पुत्र है। मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब देखो ब्रदर है, बी ब्रदर है, किसका, सी का ब्रदर है। फिर सी हैश डी, हैश का मतलब क्या हो गया, देखो कह रहा है कि पुत्री है, कौन पुत्री है, तो सी पुत्री आएगी, किसकी, तो आप कहेंगे डी की पुत्री आएगी, डी की पुत्री आ गई। फिर माइनस कह रहा है, माइनस का मतलब देखो माता है, कौन माता है, डी माता है, किसकी माता होगी, तो आप कहेंगे ई की माता होगी। फिर ई और एफ के बीच में फिर से कह रहा है हैश, तो मतलब ई पुत्र होगा, पुत्री है, हाँ ई पुत्र है, किसका पुत्र है, तो आप कहेंगे एफ का पुत्र है, मतलब एफ कौन हो गए, पिताजी हो गए, पिताजी हो गए ई के, क्योंकि माता तो डी है, मतलब डी और एफ हस्बैंड एंड वाइफ हमने निकाल लिए। सवाल आपसे वही पूछ रहा है कि एफ को ए क्या कहेगा, एफ को ए क्या कहेगा, तो आप कह देंगे एफ कौन है, तो पिताजी, पिताजी और ओके। तो इस तरह से ए से एफ की तरफ चलोगे तो ए के पिताजी के पिताजी और पिताजी के पिताजी को कहते हो पैटर्नल ग्रैंडफादर। ओहो, दादाजी कह देते हो, पैटर्नल ग्रैंडफादर कह देते हो। क्लियर हो रही है बात, समझ में आ रही है बात, समझ में आ रही है। चलिए आगे बढ़े, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल देखिए क्या है। आ गया बैकवर्ड टाइप। कहा था पहले ही आपसे कि फॉरवर्ड करेंगे बैकवर्ड करेंगे। इसमें समझो क्या है, इसमें ए प्लस बी का अर्थ है बी ए का पिता है, समझ रहे हो। तो प्लस का मतलब है ये वाले भाई साहब हैं इस टाइम पे पिता, बाद वाला पिता है, बाद वाले के बारे में बात चल रही है, तो इसे कह रहे हैं बैकवर्ड। इससे पहले जो हमने क्वेश्चन किया उसमें पहले वाले का रिलेशन दिया हुआ था, इसलिए कह रहे थे फॉरवर्ड। आगे बात समझ में, क्वेश्चन की तरफ चलें, क्वेश्चन को पढ़ें। अब तो ये करने की जरूरत नहीं है। आपसे पूछ रहा है पी का यू से संबंध बताइए, तो आपने पहले देखा यू माइनस टी, तो माइनस देखो कहां है, ये माइनस है, माइनस का मतलब है मां है, बस इतना देखना है। बैकवर्ड टाइप है, तो कौन मां होगी, तो आप बोलेंगे बी मां है, मतलब बाद वाली मां होगी, तो आप लिखेंगे टी मां है। किसकी मां है, तो आप कहेंगे यू की मां है। फिर आपने क्या देखा, एस और स्टार और हैश, हैश का मतलब है डॉटर है, पुत्री है। कौन डॉटर होगी, तो आप कहेंगे एस डॉटर होगी। किसकी डॉटर होगी, टी की डॉटर होगी। तो एस यहां पे लिख दो और लिख दो पुत्री है, ठीक है, टी की है ना, तो टी के नीचे बनाई है, ठीक। आगे देखो एस और स्टार कह रहा है तो सन है, सन कह रहा है, स्टार का मतलब सन है, मतलब क्यू सन है, किसका सन है, किसका सन है, तो आप कहेंगे एस का सन है। फिर हैश का मतलब कह रहा है कि क्या है, पुत्री है, कौन पुत्री है, तो आप कहेंगे क्यू की पुत्री हो जाएगी, कौन, पी हो जाएगी पुत्री। दूसरे वाले का बाद वाले का रिलेशन आपको दिया हुआ है, ये आपने सही से समझ लेना, यही है क्या। इसी तरह से ये क्वेश्चन जल्दी हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, ये आपने समझना है। अब आपसे पूछ क्या रहे हैं, पूछ रहा है कि पी को यू क्या कहेगा, पी को यू क्या कहेगा, तो पी को यू भाई साहब क्या कहेंगे। अब देखो यू की बहन है, यू की बहन है, उसका बेटा है, बहन के बेटे को क्या बोलते हो, और फिर पुत्री है, तो आप कह देंगे कोई ऑप्शन है नहीं इस तरह का, तो ग्रेट ग्रैंड डॉटर कह सकते हो, ग्रेट ग्रैंड डॉटर, अरे ग्रैंड डॉटर भी कह सकते हो, ग्रैंड डॉटर। अब इसी के साथ रिलेशन देख लो ना, इसकी क्या है ये, तो ग्रैंड डॉटर है, तो ये भी ग्रैंड डॉटर ही कहेगा। आ रही है बात समझ में, क्लियर हो रहा है? तो फिगर हमने सही बनाई है, एक बार चेक कर लेना कि मैं सही बना रहा हूं या नहीं बना रहा हूं, क्योंकि हो सकता है, ऐसा होगा नहीं, हो सकता है कि एक आधा क्वेश्चन हम इधर उधर कर दें, मगर जो कॉन्सेप्ट है वो कभी भी गड़बड़ नहीं होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या है, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। फिर से वही है, बैकवर्ड की बात कर रहे हैं, आपसे ये कह रहा है, तो फिर आपने देखा मल्टीप्लाई का मतलब क्या होता है, तो आपने कहा मल्टीप्लाई का मतलब होता है भाई, कौन होगा भाई, बाद वाला भाई होगा, तो आप लिखेंगे यू का भाई कौन है, भाई टी है, टी भाई साहब हैं, भाई हैं, लिंग बता रहे हैं उनका, ठीक है। प्लस का मतलब क्या होता है, तो आपने देखा प्लस कहां है, ये प्लस है, प्लस का मतलब होता है पिता है, प्लस का मतलब पिता, कौन पिता, तो एस पिता होंगे, किसके पिता होंगे, तो आप कहेंगे टी के पिताजी हो जाएंगे, बाद वाले हो जाएंगे पिताजी। इसके बाद आपसे कह रहा है स्टार का मतलब क्या है, तो आप कहेंगे सन, स्टार का मतलब क्या है, सन है, मतलब बाद वाले सन हो जाएंगे, किसके सन हो जाएंगे, तो एस के सन हो जाएंगे, एस के सन बोले तो ये आर, सन मतलब पुत्र हो जाएंगे। फिर आर डिवाइड क्यू मतलब क्यू हो जाएगा, क्या होगा क्यू, अभी देखते हैं, आर के साथ है, हाँ डिवाइड देखो, डिवाइड का मतलब है बहन है, मतलब क्यू बहन है, किसकी बहन है, तो आप कहेंगे आर की बहन है। अब देखिए क्यू का पी के साथ डॉलर दे रहा है, मतलब सन है, कौन सन है, तो पी सन हो जाएगा, पी, ओ सॉरी डॉलर कह रहा हूं, हाँ सन हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा, पी पुत्र हो जाएगा, किसका, क्यू का, तो पुत्र लिख दिया। आपसे पूछ रहे हैं पी का मतलब पी को, पी को यू क्या कहेगा, यू ये है, तो आप देखेंगे क्या कहेगा, तो बहन के बेटे को क्या कह देते हो, बहन के बेटे को या भाई के बेटे को क्या कह देते हो, तो आप कहोगे भतीजा या भतीजी, भतीजी, भांजी। बहन के बेटे को भांजी कह देते हो, भांजा कह देते हो हिंदी में, इंग्लिश में नेफ्यू कह दोगे क्योंकि लड़का है, लड़का है तो कह दोगे नेफ्यू, और नेफ्यू आंसर हो जाएगा। बैकवर्ड कोडेड ब्लड रिलेशन इस तरह से होंगे। आपने देखा हमने फॉरवर्ड भी किया और बैकवर्ड भी किया, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि इसमें बाद वाले का रिलेशन दिया हुआ है, बाद वाले को बताया हुआ है कि वो कौन है, और फॉरवर्ड में पहले वाले का बताया हुआ है कि वो कौन है, और बीच में जो सिंबल है वो बस आपको ये बता रहे हैं कि इसका मतलब पिताजी, माताजी, दादाजी, बहन, भाई, समझ रहे हो, पति पत्नी, जो भी है वो आपने पढ़ना है। अगले को देखो जी, आपसे पूछ रहा है पी का यू से क्या संबंध है, एक बार देख लेते हैं, कहीं क्वेश्चन रिपीट तो नहीं हो गया।
नहीं, अलग है। चलिए देखिए क्या कह रहा है, पी का यू से संबंध बताना है और बैकवर्ड ही है। प्लस का मतलब देखिए पहले प्लस का मतलब क्या होता है, एक बार खुद से भी करो। प्लस का मतलब होता है पिता, कौन पिता है, तो बाद वाला पिता है, तो आप लिखेंगे टी पिताजी हैं। किसके पिताजी हैं, तो आप कहेंगे यू के पिताजी हैं। फिर मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब क्या होता है, ब्रदर, भाई लिखा हुआ है, किसका भाई होगा, एस होगा भाई, किसका भाई होगा, तो आप बोलेंगे टी का भाई हो जाएगा। फिर आपको कह रहा है डिवाइड, डिवाइड का मतलब होता है सिस्टर, मतलब आर सिस्टर हो जाएगी, किसकी सिस्टर हो जाएगी, एस की सिस्टर हो जाएगी। इसके बाद मल्टीप्लाई कह रहा है, मल्टीप्लाई का मतलब फिर से ब्रदर आ रहा है, मतलब आर का भाई कौन हो गया, तो आप कहेंगे क्यू हो गया। फिर प्लस आ रहा है तो प्लस का मतलब आप देखेंगे पिता है, कौन पिता है, तो आप कहेंगे बाद वाला, बोले तो पी पिताजी हैं, किसके पिताजी हैं, तो क्यू के पिताजी हैं, बाद वाले पिताजी हो जाएंगे, ऐसा ही यहां पे लिखा हुआ है, पढ़ लो। बी ए का पिता है, आपने बोला ओके गॉट इट। अब आपसे क्या पूछ रहा है, पी को यू क्या कहेगा, ऐसे ही पढ़ना है। तो आपने देखा पी को यू, यू आपने देखा यू के पिताजी के पिताजी, पिताजी के पिताजी को क्या कहते हो, तो आप कहोगे पैटर्नल ग्रैंड फादर कह देते हैं, नतमस्तक करते हैं, प्रणाम करते हैं और कह देते हैं दादाजी होंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलिए। अब मुझे नहीं लगता कि कोई बच्चा ये कहेगा कि ये कोडिंग डिकोडिंग वाले ब्लड रिलेशन देख के मेरी आत्मा कांपती है। देखो ज्यादा टाइम नहीं लगता इसमें, बस आपको पता होना चाहिए करना क्या है। और एक चीज बता दूं कि जो ये क्वेश्चन हमने किया ना, ये आप एक बार खुद से वीडियो पॉज करो जैसे ही क्वेश्चन आता है और खुद से करो। खुद से जब आप करोगे तो प्रैक्टिस हो जाएगी और फिर आंसर्स तो आ ही रहे, दोनों काम हो जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। अगला क्वेश्चन ये है, बैकवर्ड ही है, U plus T, U plus plus का मतलब है फादर है, कौन फादर है, तो आप कहेंगे बाद वाला, मतलब टी पिताजी हैं, किसके पिताजी हैं, तो आप कहेंगे यू के पिताजी हैं। ये दोबारा तो नहीं कर दिया हमने, एक बार देख लेते हैं, बार बार ऐसा लग जाता है मुझे। U plus plus multiply divide, okay plus, हाँ नहीं है, अलग है। देखो प्लस का मतलब है पिताजी हैं, टी पिताजी हैं यू के, आ रही है बात समझ में, तो टी पिताजी हो गए। फिर डिवाइड कह रहा है, टी के साथ रिलेशन कह रहा है, डिवाइड सॉरी स्टार कह रहा है, तो कह रहा है पुत्र है, कौन पुत्र होगा, तो आप कहेंगे एस पुत्र होगा, किसका पुत्र होगा, टी का पुत्र होगा, तो टी का पुत्र है तो यू के बगल में बनाओ, पुत्र लिख दो।
फिर मल्टीप्लाई कह रहा है, मल्टीप्लाई का मतलब देखो क्या है, तो आपने कहा ब्रदर है, भाई है, कौन भाई है, तो आप कहेंगे आर भाई हो जाएगा। फिर माइनस का मतलब देखो, माइनस का मतलब अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो मां है, कौन मां है, तो आप बोलेंगे बाद वाली आर माइनस क्यू में क्यू मां होगी, किसकी मां होगी, तो आप कहेंगे आर ही की मां होगी, एक ही आदमी है जी, उसी की मां होगी। फिर क्या कह रहा है, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई अगर आप देखेंगे तो कह रहा है ब्रदर है, क्यू का ब्रदर, क्यू मां थी, हाँ, क्यू का भाई कौन है, तो आप लिख देंगे भाई। अब आगे देखो जी, पी का कहां गया पी, ये है पी को यू क्या कहेगा, पी को यू क्या कहेगा, तो आप अगर देखें तो आपकी मां के भाई को आप क्या कहते हो, मां के भाई, मां के भाई को आप मामा श्री कहते हो, और मामा श्री को इंग्लिश में कह देते हैं मैटरनल अंकल। तो ये आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पे, देखिए क्या कह रहा है, यू हैश टी, तो यू हैश टी का मतलब होता है डॉटर है, कौन डॉटर है, तो आप बोलेंगे बाद वाली डॉटर है, तो यू टी यहां पे डॉटर आ जाएगी। आगे बात समझ में, डॉटर मतलब पुत्री। फिर क्या कह रहा है, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई अगर ऑब्जर्व करोगे तो ब्रदर आएगा, कौन ब्रदर आएगा, तो टी का भाई आ जाएगा, कौन आ जाएगा, एस है भाई, ठीक है। फिर डिवाइड का मतलब देखो क्या है, डिवाइड का मतलब क्या है, सिस्टर है, कौन सिस्टर है, तो आप कहेंगे आर सिस्टर है, किसकी सिस्टर है, तो आप लिख देंगे एस की सिस्टर है। फिर मल्टीप्लाई देखिए, मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई का मतलब है भाई, तो क्यू भाई हो जाएगा, क्यू भाई आ गया, तो आपने बोला कोई दिक्कत नहीं है, क्यू को भाई रहने दो। फिर आ गया प्लस, प्लस का मतलब अगर आप समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि बाद वाले पिताजी होंगे, बाद वाले पिताजी होंगे, और किसके पिताजी होंगे, तो आप कहेंगे क्यू के पिताजी कौन है, पी है पिताजी। समझ में आई बात। और यू का बेटी टी थी, मतलब ये माताजी हो गई, तो पी और यू के बीच में संबंध कह रहा है, मगर क्वेश्चन में आपसे कह रहा है यू को पी क्या कहेगा, और आप कह देंगे यू को पी क्या कहेगा, तो यू को पी क्या कहेगा, यू को पी क्या कहेगा, तो कहेगा, आगे बात समझ में, पत्नी जी कहेगा, पत्नी जी कहेगा। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। और आज का जो ये Lecture ये कंप्लीट हो गया, और आई होप आपको ये सारा जो कॉन्सेप्ट है वो सही से समझ में आ गया हो। और जैसे हमने आपसे कहा है कि अगर आपको कोई Lecture में कोई दिक्कत है, कोई टॉपिक में कोई दिक्कत है, तो आप वो कमेंट सेक्शन में हमें बताइए, हम सारे के सारे वही टॉपिक कर रहे हैं जो आप बता रहे हैं, और कुछ और जो टॉपिक हमने आपको करवाने हैं वो जैसे ही टाइम आता है हम वो करवा देंगे, जिससे कि आपका जो सिलेक्शन है वो कंफर्म हो जाए। तो हमारा थोड़ी भी मेहनत अगर आपको लग रही है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और Thank you very much, have a nice day.